VIDEO 4F CHAPTER-4 basic geometrical ideas. और आज इस VIDEO 4F में EXERCISE 4.3 सॉल्व करेंगे। तो जैसा कि आपको मैंने बताया था एंगल्स के बारे में, तो एक बार एंगल्स को रिवाइज कर लेते हैं। तो students, an angle is a figure made by two rays, ठीक। तो सिंपल डेफिनेशन इसकी कि एक एंगल टू रेज से मिलकर बनता है, ठीक, meeting at a common point यहाँ पर, ठीक। अब ये रेस है, एक रेस ये है और एक रेस ये है, तो यहाँ एक एंगल बनना है, ठीक। अच्छा, two rays starting with same point, जहाँ टू रेस स्टार्ट होती हैं सेम पॉइंट से वहाँ एक एंगल बनता है। तो इसको ये बोल दो चाहे ये बोल दो, बात एक ही है, ठीक। एक बात और, an angle is represented by symbol, किसी भी एंगल को इस सिंबल से शो करते हैं, डिनोट करते हैं, ये ध्यान रखना आप इस बात का, सही है, इस बात का ध्यान रखना आप इस बात का। अब जैसे आपको मैं बताता हूँ, जैसे ये एक एंगल है ये, ठीक है, एक रेस ये है और एक रेस ये है, इसको दे दो ए नाम, इसको बी, और ये पॉइंट ओ है, इसे बोलते हैं वर्टेक्स। जहाँ पर टू रेस मिलती हैं उसे वर्टेक्स बोलते हैं, ठीक। तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे, जहाँ टू रेस मिलती हैं उसे वर्टेक्स बोलते हैं। अब देखो, इस एंगल को हम इस तरह से लिख सकते हैं, एंगल ए ओ बी। जो भी एंगल लेते हैं उसको बीच में रखते हैं, जैसे एंगल ये लेता है तो इसको इस वाले अल्फ़ाबेट को बीच में रखेंगे, ध्यान रखना इस बात का। तो उसको ए ओ बी बोल दो या angle B O A, B O A, ठीक, एंगल बी ओ ए बोल दो या ए ओ बी, बात एक ही है। तो ये बात आप थोड़ा ध्यान रखना। और एक बात और, अगर कोई पॉइंट, जैसे पॉइंट ए है, सॉरी पी है, पॉइंट, पॉइंट पी है, ठीक है, और ये पॉइंट क्यू है और ये पॉइंट एस है, तो ये वाला पॉइंट होता है इसे बोलते हैं इंटीरियर। जो एंगल के अंदर पॉइंट होता है इसे बोलते हैं इंटीरियर, और जो एंगल के बाहर पॉइंट होता है उसे बोलते हैं एक्सटीरियर पॉइंट, और जो एंगल पे होता है उसे एंगल पे बोलते हैं, ठीक है। तो उस बात का आप थोड़ा ध्यान रखेंगे आप लोग। फिर मैंने आपको बताया था, एग्जाम्पल बताए थे आपको मैंने, ठीक है, स्टिक, हॉकी स्टिक होती है तो इस तरह से होती है बैंड वो, तो यहाँ एक एंगल बनता है। क्लॉक का बताया था मैंने आपको कि क्लॉक में दो सुइयों के बीच एक एंगल बनता है, सही है। चेयर के यहाँ एक एंगल बनता है, यहाँ एंगल का एंगल बनता है, यहाँ बनता है एंगल, ठीक है। सीजर में एंगल बनता है, यहाँ पर, यहाँ पर भी एंगल बनता है, ठीक। और एक बात और बता दूँगा आपको मैं, जैसे ये एंगल है तो मैंने आपको बताया कि इसको एंगल पी ओ पी ना एंगल ए ओ बी बोल दो या angle B O A B, इस बात का आप ध्यान रखेंगे, ठीक। दूसरी बात, ये जो साइड इससे ये होती है ना, ये इसको रेज, ये साइड बोल सकते हैं इसको या आर्म बोल सकते हैं, ठीक। अच्छा, कोई अगर पॉइंट बाहर है तो उसे बोलेंगे एक्सटीरियर पॉइंट, और कोई पॉइंट अंदर है एंगल के, जैसे ये आर अंदर है, यहाँ हो, यहाँ हो, कहीं पर भी हो, लेकिन इसके इस एरिया के अंदर हो तो उसे हम बोलेंगे इंटीरियर पॉइंट। और अगर इससे बाहर हो, इस एंगल से बाहर हो, यहाँ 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 कहीं पर भी हो तो वो उसे बोलते हैं एक्सटीरियर पॉइंट। तो आप थोड़ा इस बात का ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं EXERCISE 4.3। तो इसका क्वेश्चन नंबर 1 है, name the angles in the given figure. अब आपको गिवन फिगर दिया है, उसमें आपको एंगल्स के नेम लिखने हैं, ओके। तो देखते हैं, तो ए बी सी डी, तो अब देखो इसमें कितने एंगल बनने हैं। देखो स्टूडेंट्स कितने एंगल बनना है इसमें, इसमें बनने हैं 5 एंगल, 5 बनना है, 4 बनना है, देख लेते हैं, ये देख लेते हैं, 4 बनते हैं, 5, तो 1 2 3 4, कितने बनना है, 4, 4 5 नहीं सॉरी, कितने बनना है, 4 बनना है। अब आपको करना क्या है, तो इसमें लिखना है पहले there are 4 angles in given figure. Given figure में 4 एंगल्स हैं, ठीक। टोटल कितने हैं, 4 हैं। कौन कौन से हैं वो आप देख लो। एक तो है ए बी सी, एक तो एंगल ये वाला है, तो जो भी एंगल लेते हैं उसको उस अल्फ़ाबेट को बीच में रखते हैं, मैंने आपको बताया इस वाले एंगल को बीच में रखेगा, ठीक है। अब ये लेंगे सी, तो बी सी डी क्या लेंगे, बी सी डी, ये वाला एंगल लेंगे, ठीक। अब ये वाला एंगल लेंगे तो क्या लेंगे, सी डी ए, तो सी डी, तो ये वाला एंगल बीच में लेंगे तो उसको बीच में लिया। फिर लास्ट वाला एंगल बचा तो इसको डी ए बी या बी ए डी कर लो, तो डी ए बी कर लिया मैंने। तो कितने एंगल हैं इसमें, 4 एंगल हैं, ठीक है, 1 2 3 4। अंडरस्टैंड, क्लियर। हाँ, अब नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 मैंने अभी बताया था आपको कि इंटीरियर और एक्सटीरियर पॉइंट के बारे में बताया था आपको मैंने, तो वही इसमें है, ठीक। तो क्वेश्चन है, in the given diagram, in the given diagram name the points. जहाँ जहाँ पॉइंट्स लिखे हैं उन पॉइंट्स को आपको बताना है कि ये एक्सटीरियर हैं, इंटीरियर हैं या एंगल पर हैं, आपको ये बताना है। तो सिंपल है, करते हैं, ठीक है। In the interior of angle, इसको एंगल बोलेंगे, क्या बोलेंगे इसको, एंगल डी ओ ई। तो डी ओ ई कौन सा है, डी ओ ई ये वाला है, ठीक है। तो डी ओ ई जो टी डी ओ ई है उसमें इंटीरियर पॉइंट कौन से हैं, तो एक ही तो पॉइंट है इंटीरियर है, ये तो ये है देखो, ओनली ए है इस एंगल में, इस एंगल में ओनली एक ही पॉइंट है। ओके, अच्छा, तो हमने इसको लिखा the point interior of D O E A, खाली एक पॉइंट है। फिर क्वेश्चन नंबर बी है इसका, in the exterior of angle E O F. अब देखो ई ओ एफ कहाँ है, ई ओ एफ, तो इस एंगल में एक्सटीरियर पॉइंट कौन से हैं, तो एक तो सी है, एक तो ए है और एक डी है। देखो ध्यान से देखो, फिर आपको समझाता हूँ मैं। इस वाले एंगल में, इस वाले एंगल में ई ओ एफ, इस एंगल में, इस एंगल के लिए एक तो पॉइंट ये वाला एक्सटीरियर है और एक ये है और एक ये है, तो कितने होगा, तीन पॉइंट, तो सी ए डी। तो points of exterior of angle C O E O F C A D, तो ये तीन पॉइंट हैं, एक तो सी है, ए है और डी है, ठीक है। अच्छा, क्वेश्चंस में फिर सी, इसका सी पार्ट है, इसमें कह रहे हैं on E O F angle E O F, E F कहाँ पर है, E O F, angle E O F पे कौन कौन से पॉइंट हैं, ई ओ एफ में देखो एक तो ई है, बी है, ओ है, एफ है, ई ओ बी एफ, ये चार पॉइंट हैं, है नहीं है। देखो एक तो ई है, बी है, ओ है और एफ है, ये हैं देखो इस पे रेस पर हैं, जो जो पॉइंट रे पर होते हैं वो एंगल पर होते हैं, ठीक। तो question number two complete. Question number three, question number three है और सिंपल है, ज़्यादा हार्ड नहीं है, ठीक है। Draw rough diagram of two angles such that they have. Questions को पहले ध्यान समझो। Draw rough diagram of two angles, ऐसा डायग्राम आपको बनाना है जिसमें कम से कम टू एंगल्स हों, टू एंगल्स हों, और बकाया आपको तो ये दिया ही है, वन पॉइंट कॉमन है, टू पॉइंट कॉमन या थ्री पॉइंट कॉमन, वो साफ साफ कर देंगे, ठीक है। तो कम से कम टू एंगल्स होना चाहिए, ठीक है। तो आपको ऐसा डायग्राम बनाना है, रफ डायग्राम, कि टू एंगल्स उसमें हों। तो अब क्या करेंगे आप देखो, इसमें हम क्या करेंगे, वन पॉइंट इन कॉमन, अब टू एंगल्स बनाएंगे और उसमें वन पॉइंट कॉमन होना चाहिए। तो हम इस तरह से बनाएं, देखो अगर हम बात करें एंगल ए बी डी की, किसकी, ए बी डी की और सी बी ई की, तो उसमें ये वाला पॉइंट कॉमन आ रहा है इन टू एंगल्स के लिए, एक एंगल ये बनना है, एक एंगल ये बनना है, तो इन टू पॉइंट, इन टू एंगल्स के लिए ये वाला पॉइंट कॉमन है, कॉमन है नहीं है, अरे भाई सिंपल है ना, तो ये पॉइंट कॉमन है। ओके स्टूडेंट्स, तो हम कह सकते हैं B point as a common. तो angle, angle A B D और C angle C B E have points B as common, तो बी कॉमन है दोनों के लिए, इस एंगल के लिए और इस एंगल के लिए बी कॉमन है।
ठीक, एंगल तो ये भी है लेकिन हम इसको काउंट नहीं करेंगे, ओनली टू एंगल्स की बात करेंगे, उसको हम इग्नोर कर देंगे। ठीक है, हमको मतलब टू एंगल से है, अगर हम इसको करना चाहते तो ऐसा कर सकते थे, लेकिन इसमें फिर तीन पॉइंट कॉमन आते थे, एक तो ये, एक तो ये पॉइंट ये कॉमन होता और एक पॉइंट ये कॉमन होता, तो टू पॉइंट्स कॉमन होते, हमको चाहिए ओनली वन पॉइंट कॉमन। तो इस तरह से हमने ये वाली शेप बनाई। ठीक, आपको इसका पार्ट नंबर सेकंड है टू पॉइंट्स इन कॉमन। अब इस पर टू पॉइंट्स कॉमन कब होंगे, तो हम इस तरह से लें, तो को एंगल एक ए ओ बी और एंगल सी ओ बी, अगर हम ये एंगल इस तरह से लें तो इसमें एक तो ये वाला पॉइंट कॉमन आ रहा है दोनों में, ओ और बी, देखो ओ बी कॉमन है, ओ इसमें, ओ बी इसमें है और ओ बी इसमें है, दोनों में ओ बी ओ बी है, तो इसलिए ओ पॉइंट और B point as a common point. ठीक, अब देखो सी पॉइंट है, इसका क्वेश्चन नंबर सी है थर्ड का, थ्री पॉइंट इन कॉमन। अब थ्री पॉइंट कॉमन होने के लिए क्या करते हैं हम, तो ए ओ बी और एंगल सी ओ बी, तो उसमें थ्री पॉइंट कॉमन है, ओ बी कॉमन है, डी भी कॉमन है और बी कॉमन है, क्योंकि जो रेस इस एंगल में काउंट कर रहे हैं और इस एंगल में काउंट कर रहे हैं, ये रेस दोनों के लिए कॉमन है। और इस पर पॉइंट कौन कौन से कॉमन है, ओ डी और B, O D B as a common point. Okay, अब इसका डी पार्ट है फोर पॉइंट्स इन कॉमन। अब फोर पॉइंट्स कॉमन करने के लिए पहले हमने क्या करा, वन पॉइंट किया था, फिर टू पूछे तो हमने टू, टू पॉइंट्स कर लिए, थ्री पॉइंट्स कर लिए, सॉरी एक तो ओ है, वो तो पहले से ही है। ठीक है, अगर हमसे टू पॉइंट्स पूछ रहे थे तो हमने बी कर लिया और ओ पहले से था, दो हो गए ना। अब थ्री पॉइंट्स पूछ रहे थे हमने तो, तो हमने टू पॉइंट्स कर लिए, वो पहले से था तो थ्री पॉइंट हो गए। अब फोर पॉइंट्स की बात कर रहे हैं तो थ्री पॉइंट कर लेंगे, डी ई बी और ओ पहले से है तो फोर पॉइंट्स हो गए ना। तो एंगल ए ओ बी, तो ए ओ बी, ए ओ बी और C O B, C O B have common point O D E F. ठीक, अब एक बात और, अब क्वेश्चन नंबर इसका ई पार्ट है वन रे इन कॉमन। अब वन रे कॉमन होना चाहिए, वन रे इन कॉमन। तो स्टूडेंट्स अब इसमें से वन रे कॉमन क्या है, जैसे आप टू एंगल्स की बात करें, हम बात चले टू एंगल्स की, ठीक है, तो ये एंगल है, तो ए ओ बी और सी ओ बी में ये ओ बी जो ओ बी है वो रे जो है ओ बी रे हम ऐसे इस तरह से कर एज अ कॉमन, कॉमन है दोनों में ना, एक एंगल ये ले रहा है और ये वाला एंगल है ना, तो ये दोनों के लिए कॉमन है, दोनों के लिए काउंट हो रही है, तो ये कॉमन है। ठीक, इस तरह से हम इसकी फिगर्स बनाएंगे। तो स्टूडेंट्स EXERCISE 4.3 कंप्लीट होती है। और वैसे तो मैंने कल होमवर्क में कहा था करने को आप लोगों से, तो आप लोगों ने ट्राई नहीं किया, तो मैंने सॉल्व कर दी, कोई नहीं। तो स्टूडेंट्स आज की वीडियो में हमने EXERCISE 4.3 सॉल्व की और इसमें 3 क्वेश्चंस थे, 1 2 3, इन तीनों को हम, हमने एक्सप्लेन किया अच्छे से। तो हमारी कोशिश रहती है कि बच्चों को अच्छे समझ में आए और आप लोग भी अच्छे से मेहनत करें। जितनी मेहनत हम कर रहे हैं उतनी मेहनत आप भी करें, वर्क कंप्लीट करें अपना, ठीक। कोई क्वेश्चंस हो तो मुझसे पूछें और स्टूडेंट्स ईमानदारी से वर्क करते रहें, केयरफुली करें, ठीक। और कोई क्वेश्चंस हो तो मुझसे पूछें। तो स्टूडेंट्स आज की वीडियो यहीं तक। Thank you, bye.
का कहते हो?